Assalamu alaikum students, my name is Muhammad Awais Sadiq and I am going to teach you class 10 mathematics. Students, last lecture में हमने Exercise 4.3 का question number 2 and question number 3 किया था। आज के लेक्चर में हम क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट करेंगे। तो आए चलते हैं व्हाइट बोर्ड की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 4 में हमारे पास जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन है इसको partial fractions में रिजॉल्व करना है। तो जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन है वो है nine x minus seven over x plus three into x square plus one. अब यहाँ पे देखा जा सकता है जो x प्लस थ्री है वो तो एक लीनियर फैक्टर है और यहाँ पे अगेन हम रूल नंबर 1 अप्लाई करेंगे इसके लिए, और जो एक्स स्क्वायर प्लस वन है वो एक non repeated irreducible quadratic factor है। और इस पे रूल नंबर 3 में हमने पढ़ा था कि इसको किस तरह partial fraction में रिजॉल्व किया जाता है, तो यहाँ पे रूल नंबर 3 को अप्लाई करेंगे। तो सबसे पहले हमारे पास ये जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन है इसको partial fractions में लिख लेते हैं। हमारे पास आ जाएगा nine x minus seven over x plus three into x square plus one and right side पे क्या आ जाएगा, सबसे पहले आ जाएगा a over x plus three plus then हमारे पास क्या आएगा b x plus c over x square plus one. यहाँ पे हमने रूल नंबर 3 को अप्लाई कर दिया है और यहाँ पे रूल नंबर 1 को। अब हमने जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन हमारे पास गिवन था उसको partial fractions में तो रिजॉल्व कर लिया है, लेकिन यहाँ पे जो ए बी एंड सी हैं which are constants, इनको हमने अब फाइंड करके इसी इक्वेशन के अंदर पुट कर देना है। देन हमारे पास हमारा फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। तो इस इक्वेशन को नेम देते हैं इक्वेशन 1 का। नेक्स्ट हम ये करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन गिवन है उसके डिनोमिनेटर में हमारे पास जो टर्म्स हैं उन टर्म्स को हम left side and right side दोनों साइड्स पे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं multiplying x plus three into x square plus one on both sides. तो लेफ्ट साइड पे हमारे पास आ जाएगा nine x minus seven over x plus three into x square plus one और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा x plus three into x square plus one से। एंड राइट साइड पे हमारे पास आ जाएगा a over x plus three into x plus three into x square plus one. Then दूसरा जो फ्रैक्शन है राइट हैंड साइड पे वो आ जाएगा b x plus c over x square plus one और ये भी मल्टीप्लाई हो जाएगा x plus three into x square plus one से।
अब हम इस इक्वेशन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे सबसे पहले x plus three x plus three से कैंसिल आउट होगा, x square plus one x square plus one से कैंसिल होगा एंड राइट साइड पे जो पहला फ्रैक्शन है उसमें x plus three x plus three से कैंसिल होगा एंड दूसरे फ्रैक्शन में x square plus one x square plus one से कैंसिल आउट होगा। तो बाकी टर्म्स जो हैं उनको लिख लेते हैं। तो ये आ जाएगा nine x minus seven is equal to a into x square plus one plus b x plus c into x plus three. इस इक्वेशन को नेम देते हैं इक्वेशन टू का। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, हम इस इक्वेशन के ऊपर जीरोस मेथड अप्लाई करेंगे। जीरोस मेथड में हमारे पास क्या होता है, जो हमारे पास एक लीनियर फैक्टर होता है इसको जीरो के इक्वल पुट करते हैं और इसमें जो अननोन होता है उसको फाइंड करके वापस इस इक्वेशन में सब्सटीट्यूट कर देते हैं। तो यहाँ पे जो लीनियर फैक्टर है वो है x plus three और इसको जीरो के इक्वल पुट करेंगे और जो x की वैल्यू आएगी उसको वापस इसी इक्वेशन में पुट कर देंगे। अब x plus three को जीरो के इक्वल पुट करते हैं तो x यहाँ से आ गया माइनस थ्री के इक्वल। अब x is equal to minus three को इक्वेशन नंबर टू में पुट कर देते हैं तो हमारे पास आ जाएगा nine into minus three minus seven is equal to a into minus three square plus one plus b into minus three plus c into minus three plus three. Left hand side पे हमारे पास आ जाएगा minus twenty seven minus seven is equal to a into minus three square is nine and nine plus one is ten. और हमारे पास ये वाली जो टर्म है वो ज़ीरो हो जाएगी because minus three plus three is zero, और जब ये ज़ीरो हमारे पास इस टर्म से मल्टीप्लाई होगा तो अगेन हमारे पास ज़ीरो आ जाएगा, तो इसको यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब a हमारे पास क्या आ जाएगा, minus twenty seven minus seven is equal to minus thirty four and ten divide हो जाएगा, तो a हमारे पास आ गया माइनस थर्टी फोर ओवर टेन के इक्वल। नेक्स्ट हम क्या फाइंड करेंगे, b एंड c को। अब b एंड c को फाइंड करने के लिए हम जीरोस मेथड अप्लाई नहीं कर सकते because x plus three को हम ऑलरेडी ज़ीरो के इक्वल पुट करके x की वैल्यू फाइंड करके इस इक्वेशन में पुट किया था एंड then हमने a फाइंड किया था, लेकिन एक्स स्क्वायर प्लस वन को हम ज़ीरो के इक्वल नहीं पुट कर सकते बिकॉज ये एक लीनियर इक्वेशन नहीं है। और दूसरा यहाँ से जो x की हमारे पास वैल्यूज आएंगी वो दो आएंगी और उन दोनों को भी पुट करके हम b एंड c नहीं फाइंड कर सकते। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस इक्वेशन को ओपन करेंगे एंड देन जो हमारे पास अननोन्स हैं या सेम पावर्स वाले जो वेरिएबल्स हैं उनके कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। तो नेक्स्ट हम इक्वेशन नंबर टू को ओपन करके लिखते हैं। तो हमारे पास आ जाएगा Nine x minus seven is equal to a x square plus a plus b x square plus three b x plus c x plus three c. अब यहाँ पे जो सबसे पहले हम कोफिशिएंट्स कंपेयर करते हैं वो करते हैं एक्स स्क्वायर के। अब लेफ्ट हैंड साइड पे देखा जा सकता है एक्स स्क्वायर की हमारे पास टर्म ही नहीं है तो उसका कोफिशिएंट भी कोई नहीं है, तो लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास आ जाएगा zero. And right hand side पे सबसे पहले देखा जा सकता है ए के साथ एक्स स्क्वायर मल्टीप्लाई हो रहा है, तो सबसे पहले आ जाएगा a and then a plus हो जाएगा बी के साथ, तो ये आ जाएगा ए प्लस बी। नेक्स्ट हम कोफिशिएंट्स कंपेयर करते हैं एक्स के। अब लेफ्ट हैंड साइड पे एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है नाइन, तो नाइन आ जाएगा एंड राइट हैंड साइड पे हमारे पास आ जाएगा थ्री बी प्लस सी, तो ये आ गया थ्री बी प्लस सी। अब हम कंपेयर करते हैं कॉन्स्टेंट्स को। कॉन्स्टेंट्स के लिए यहाँ पे सी लिखते हैं। अब लेफ्ट साइड पे जो कांस्टेंट है वो क्या है, minus seven, and right side पे जो कॉन्स्टेंट्स हैं वो क्या है, ए प्लस थ्री सी। तो ये आ जाएगा minus seven is equal to a plus three c. अब हमारे पास ये तीन इक्वेशंस आ चुकी हैं। ए की जो वैल्यू है वो हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं, तो हम बी की फाइंड करते हैं सबसे पहले, और जो ए की वैल्यू है उसको इस इक्वेशन में पुट करके बी को फाइंड करते हैं। तो ये पहली जो इक्वेशन है इसके अंदर जब ए को पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा minus thirty four over ten plus b is equal to zero. तो बी हमारे पास किसके इक्वल आ गया, थर्टी फोर ओवर टेन के। नेक्स्ट हम फाइंड करते हैं सी को। अब सी को फाइंड करने के लिए हम इन दोनों में से कोई एक इक्वेशन को यूज़ कर सकते हैं, because A and B हम ऑलरेडी फाइंड कर चुके हैं। तो यहाँ पे हम दूसरी वाली इक्वेशन को यूज़ करते हैं जो x के अगेंस्ट है। तो यहाँ पे आ जाएगा थ्री इंटू बी की जगह आ जाएगा thirty four over ten plus c is equal to nine. तो c हमारे पास इक्वल आ जाएगा nine minus one zero two over ten. अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हमारे पास इक्वल आ जाएगा माइनस सिक्स ओवर फाइव के। अब हमने ऊपर जो b की वैल्यू फाइंड की थी which is thirty four over ten, ये भी हमारे पास सिंप्लीफाई होके क्या आ जाएगी सेवनटीन ओवर फाइव के इक्वल। और इसी तरह जो हमने a फाइंड किया था इसको भी अगर सिंप्लीफाई करें तो ये क्या आ जाएगा माइनस सेवनटीन ओवर फाइव।
अब हमने a, b and c find कर लिए हैं, इनको इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देते हैं। तो हमारे पास जो इक्वेशन नंबर वन है वो बन जाएगी nine x minus seven over x plus three into x square plus one is equal to minus seventeen over five. A की जगह क्या आ गया minus seventeen over five over x plus three plus b की जगह आ जाएगा seventeen over five into x plus c की जगह आ जाएगा माइनस सिक्स ओवर फाइव और ये पूरा डिवाइड हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन से। अब इस इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखते हैं और जो हमारा फाइनल रिजल्ट है वो निकालते हैं। हमारे पास आ जाएगा nine x minus seven over x plus three into x square plus one is equal to minus seventeen over five into x plus three plus seventeen x minus six over five into x square plus one. ये आ गया हमारे पास हमारा फाइनल रिजल्ट। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें हमारे पास जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन है वो है three x plus seven over x plus three into x square plus four. अब यहाँ पे देखा जा सकता है जो एक्स प्लस थ्री है वो एक लीनियर फैक्टर है और जो एक्स स्क्वायर प्लस फोर है वो एक non repeated irreducible quadratic factor है। तो सबसे पहले इस अलजेब्रिक फ्रैक्शन को partial fractions में रिजॉल्व कर लेते हैं। तो ये हमारे पास आ जाएगा three x plus seven over x plus three into x square plus four is equal to linear factor के लिए क्या करेंगे, ए लिखेंगे over x plus three and then एक non repeated irreducible quadratic factor के लिए क्या आ जाएगा b x plus c over x square plus four. अब यहाँ पे हमारे पास जो अलजेब्रिक फ्रैक्शन गिवन था उसको हमने partial fractions में रिजॉल्व कर लिया है, लेकिन ये जो कांस्टेंट्स हैं ए बी एंड सी ये अननोन्स हैं, इनको अब हम फाइंड करते हैं और इनको फाइंड करने के बाद वापस इस इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो इस इक्वेशन को नेम देते हैं इक्वेशन वन का। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास जो फ्रैक्शन है उसके डिनोमिनेटर से दोनों साइड्स को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं multiplying with x plus three into x square plus four. तो लेफ्ट हैंड साइड पे हमारे पास आ जाएगा after multiplying x plus three and x square plus four three x plus seven and right hand side पे जो पहला फ्रैक्शन है वो क्या बन जाएगा a into x square plus four and दूसरा जो फ्रैक्शन है वो बन जाएगा b x plus c into x plus three.
इस इक्वेशन को नेम देते हैं इक्वेशन टू का। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, जीरोस मेथड को अप्लाई करेंगे। तो उसके लिए हमारे पास ये जो लीनियर फैक्टर है x प्लस थ्री, इसको ज़ीरो के इक्वल पुट करेंगे और जो हमारे पास x की वैल्यू आएगी उसको वापस इसी इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा x plus three is equal to zero और x के आ गया माइनस थ्री के इक्वल। अब माइनस थ्री को इक्वेशन नंबर टू में पुट करते हैं x की जगह पे, तो लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएगा हमारे पास three into minus three plus seven is equal to a into minus three square plus four. और ये जो दूसरी वाली टर्म है यहाँ पे देखा जा सकता है, जब यहाँ पे माइनस थ्री पुट करेंगे तो minus three plus three zero, और जब ज़ीरो इस टर्म के साथ मल्टीप्लाई होगा तो अगेन ज़ीरो आ जाएगा, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब हम आगे थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास बन जाएगी minus nine plus seven is equal to and right hand side पे आ जाएगा a into minus three square is nine and nine plus four is thirteen. A हमारे पास यहाँ से किसके इक्वल आ गया, माइनस टू ओवर थर्टीन के इक्वल। नेक्स्ट हमने फाइंड करना है बी एंड सी को, लेकिन बी एंड सी को फाइंड करने के लिए हम जीरोस मेथड नहीं अप्लाई कर सकते। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास सेम पावर्स वाले वेरिएबल्स हैं उनके कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, जो इक्वेशन नंबर टू है इसको ओपन करके लिख लेते हैं। तो हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड पे क्या आ जाएगा, three x plus seven is equal to a x square plus four a plus b x square plus three b x plus c x plus three c. अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास सेम पावर्स वाले वेरिएबल्स हैं उनके कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट्स को कंपेयर करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे देखा जा सकता है एक्स स्क्वायर हमारे पास टर्म है ही नहीं, तो उसका कोफिशिएंट भी नहीं है, तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा। एंड राइट हैंड साइड पे हमारे पास क्या आ जाएगा, ए प्लस बी, बिकॉज यही दोनों टर्म्स हैं जो एक्स स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई हो रहे हैं। अब हम कोफिशिएंट्स कंपेयर करते हैं एक्स के। लेफ्ट हैंड साइड पे एक्स हमारे पास मल्टीप्लाई हो रहा है थ्री से, तो यहाँ पे थ्री आ जाएगा, is equal to three b plus c. Then हम कंपेयर करते हैं कॉन्स्टेंट्स को, तो कॉन्स्टेंट्स के लिए यहाँ पे सी लिखते हैं एंड लेफ्ट हैंड साइड पे जो कांस्टेंट है वो है seven and right hand side पे हमारे पास क्या है, four a plus three c.
अब हमने a की वैल्यू ऑलरेडी फाइंड की हुई है। अब b को फाइंड करने के लिए जो ये फर्स्ट इक्वेशन है इसको यूज़ करते हैं। यहाँ पे जो पहली इक्वेशन है इसमें a की वैल्यू को पुट करते हैं और b को फाइंड करते हैं, तो हमारे पास आ जाएगा minus two over thirteen plus b is equal to zero, और b हमारे पास किसके इक्वल आ जाएगा यहाँ से टू ओवर थर्टीन के। अब हमारे पास a एंड b आ चुके हैं। अब हम c को इन दोनों में से कोई एक इक्वेशन यूज़ करके फाइंड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे जो दूसरी वाली इक्वेशन है उसको यूज़ करते हैं और उसके अंदर b की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो ये आ जाएगा three into two over thirteen plus c is equal to three. Next हमारे पास क्या आ जाएगा, c is equal to three minus six over thirteen, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी थ्री ओवर थर्टीन के इक्वल। अब हमारे पास a, b and c आ चुके हैं। अब इन तीनों को इक्वेशन नंबर वन में पुट करते हैं और जो हमारा फाइनल रिजल्ट है वो निकालते हैं। A, b and c को जब हम इक्वेशन नंबर वन में पुट करेंगे तो हमारे पास लेफ्ट साइड तो हमारे पास जो अलजेब्रिक एक्सप्रेशन गिवन था वही आ जाएगा three x plus seven over x plus three into x square plus four, and right hand side पे हमारे पास क्या हो जाएगा, सबसे पहले a की जगह पे हमारे पास आ जाएगा माइनस टू ओवर थर्टीन, किससे डिवाइड हो रहा है x प्लस थ्री से, प्लस b की जगह क्या आ जाएगा टू ओवर थर्टीन, साथ है हमारे पास x plus c which is thirty three over thirteen over x square plus four. अब इसी इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं। तो ये आ जाएगा हमारे पास three x plus seven over x plus three into x square plus four is equal to minus two over thirteen into x plus three plus two x plus thirty three over thirteen into x square plus four. तो ये आ गया हमारे पास हमारा फाइनल रिजल्ट।
स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने Exercise 4.3 का क्वेश्चन नंबर 4 एंड क्वेश्चन नंबर 5 कंप्लीट किया है। नेक्स्ट लेक्चर में हम क्वेश्चन नंबर 6 से स्टार्ट करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा। मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में।